Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम dsssb tgt hindi के previous year question paper को देखेंगे। तो आइए देखते हैं। पहला प्रश्न है, जिन स्वरों के उच्चारण में जीभ का अगला भाग ऊपर नीचे होता है वे सभी कौन से वर्ग में हैं? सही उत्तर है ऑप्शन वन। अगला प्रश्न, कंठ ध्वनियों ध्वनियाँ कौन से वर्ग में हैं? सही उत्तर है ऑप्शन थ्री। अगला प्रश्न, सही वर्तनी वाला शुद्ध शब्द कौन सा है? सही उत्तर है संभावना। कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? सही उत्तर है पुस्तक। मोहन घर जा रहा है वाक्य का काल है। सही उत्तर है अपूर्ण वर्तमान। विसर्ग संधि का उदाहरण है। सही उत्तर है मनोरथ। अगला प्रश्न, गुणहीन शब्द में समास है। सही उत्तर है तत्पुरुष। कौन सा शब्द तद्भव है? सही उत्तर है काजल। निम्नलिखित में से तत्सम पहचानिए। सही उत्तर है चंद्र। पक्षी का पर्यायवाची नहीं है। सही उत्तर है मयूर। आस टूट गई जिसकी उसके लिए शब्द है। सही उत्तर है हताश। आदान के लिए विलोम शब्द है। सही उत्तर है प्रदान। निम्नलिखित में से विशेषण शब्द चुनिए। सही उत्तर है पाक्षिक। वाक्य में क्रिया विशेषण पद कौन सा है? परीक्षा नजदीक है, कुछ पढ़ भी लो। सही उत्तर है कुछ। साफ इनकार करना इस अर्थ की अभिव्यक्ति के लिए मुहावरा है। सही उत्तर है टका सा जवाब देना। क्षत्रिया क्षत्रियानी शब्द में प्रत्यय है। सही उत्तर है आनी। भौतिक में मूल भूल मूल शब्द है। सही उत्तर है भूत। तुम तुम्हारा सामान उठा लो वाक्य अशुद्ध शब्द है। सही उत्तर है तुम्हारा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? सही उत्तर है घुन। कर्मवाच्य वाला वाक्य पहचानिए। सही उत्तर है उससे आज पढ़ा ही नहीं गया। पश्चिमी हिंदी का विकास हुआ है। सही उत्तर है शौरसेनी अपभ्रंश से। कौन सी बोली पूर्वी हिंदी की नहीं है? सही उत्तर है ब्रजभाषा। देवनागरी लिपि के विकास में ज, ग, क आदि ध्वनियां आई हैं। सही उत्तर है संस्कृत से। कौन से वर्ग में तालव्य वर्ण है? सही उत्तर है ऑप्शन वन। कौन सा शब्द अशुद्ध है?
सही उत्तर है माधुर्यता। अन्वय शब्द का संधि विच्छेद होगा। सही उत्तर है अनुजोड़ ऐ। ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी लोकोक्ति का अर्थ है। सही उत्तर है न कारण होगा न कार्य। कौन सा शब्द अश्व का पर्यायवाची नहीं है? सही उत्तर है कुरंग। विवाद शब्द का विलोम होता है। सही उत्तर है निर्विवाद। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अनेकार्थी नहीं है? सही उत्तर है आयु। कौन से शब्द युग्म का अर्थ संगत नहीं है? सही उत्तर है ऑप्शन थर्ड। सुश्री हिमा दास दौड़ में प्रथम स्थान पर आई है। वाक्य में भागवाचक संज्ञा शब्द है। सही उत्तर है दौड़। संबंधवाचक सर्वनाम वाला वाक्य कौन सा है? सही उत्तर है वह कौन है जो पड़ा रो रहा है। निम्नलिखित में से विशेषण शब्द छांटिए। सही उत्तर है गंभीर। वह इधर उधर घूमती रहती है। वाक्य में अव्यय पद है। सही उत्तर है इधर उधर। चुप जवान जुबान मत चलाओ। वाक्य में चुप है। सही उत्तर है तिरस्कार बोधक। तुम जाओ और खाना खाओ। वाक्य में सही उत्तर है आज्ञावाचक। विशेषण पद का परिचय देते समय क्या बताना आवश्यक नहीं होता? सही उत्तर है क्रिया। सजल नीरज सी कलाकांति थी। पंक्ति के रेखांकित अंश में अलंकार है। सही उत्तर है उपमा। साक्षात संकेतित अर्थ का बोध कराने वाली शब्द शक्ति को क्या कहते हैं? सही उत्तर है अभिधा। कौन से शब्द की वर्तनी मानक है? सही उत्तर, सही उत्तर है संबंध। संविधान की अष्टम अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख है? सही उत्तर है बाईस। उपर्युक्त संकलन भारत के राजपत्र में प्रकाशित किया जाए, यह वाक्य है। सही उत्तर है कार्य, कार्यालयीन भाषा का।
जो भाषा दो या दो से अधिक भाषा भाषियों के बीच संपर्क का काम करती है वह होती है। सही उत्तर है संपर्क भाषा। राजभाषा आयोग गठित करने के प्रावधान संविधान के कौन से अनुच्छेद में है? सही उत्तर है तीन सौ चौवालीस। महाप्राण व्यंजन होता है प्रत्येक वर्ग का। सही उत्तर है दूसरा और चौथा। ड़ी स्वर की मात्रा का प्रयोग कौन से शब्द में है? सही उत्तर है मातृभूमि। नूतन ब्रह्मचारी उपन्यास के लेखक हैं। सही उत्तर है बालकृष्ण भट्ट। परख और त्यागपत्र उपन्यासों के लेखक हैं। सही उत्तर है जैनेन्द्र। प्रेमचंद युग को युग कहने का आधार है। सही उत्तर है उपन्यास। मित्रों मरजानी उपन्यास की लेखिका है। सही उत्तर है कृष्णा सोबती। कौन सी कहानी से नई कहानी की शुरुआत मानी जाती है? सही उत्तर है परिंदे। सही। अगला प्रश्न, नाटक को पंचम वेद मानने वाले हैं। सही उत्तर है भरत मुनि। लहरों के राजहंस नाटक के नाटककार हैं। सही उत्तर है मोहन राकेश। धर्मवीर भारती कृत अंधा युग की श्रेणी का नाटक है। सही उत्तर है गीति नाट्य। रेशमी टाई एकांकी के रचनाकार हैं। सही उत्तर है डॉक्टर राम कुमार वर्मा। लबड़ घों घों एकांकी संग्रह है। सही उत्तर है बद्रीनाथ भट्ट का। नाटक में पर्दे के पीछे से दी जाने वाली सूचना कहलाती है। सही उत्तर है चुलिका। विचारात्मक निबंधों की शैली होती है। सही उत्तर है धारा शैली। सरदार पूर्ण सिंह का निबंध है। सही उत्तर है मजदूरी और प्रेम। लॉर्ड कर्जन और उसकी नौकरशाही पर चुभते व्यंग निबंध लिखें। सही उत्तर है बाल मुकुंद गुप्त। अर्थार्जन की अपेक्षा श्रम को महत्व देने वाले निबंधकार हैं। सही उत्तर है अध्यापक पूर्ण सिंह।
महादेवी वर्मा कृत संस्मरण नहीं है। सही उत्तर है हमारे आराध्य। निराला के जीवन पर तीन खंडों में जीवनी लिखने वाले रचनाकार हैं। सही उत्तर है सही उत्तर है रामविलास शर्मा। क्या भूलूं क्या याद करूं ना आत्मकथा किसकी है? सही उत्तर है हरिवंश राय बच्चन। यात्रिक शीर्षक यात्रावृत्त की लेखिका है। सही उत्तर है शिवानी। हिंदी साहित्य का पहला रिपोर्ताज माना जाता है। सही उत्तर है लक्ष्मीपुरा। चितवन की छां के रचनाकार हैं। सही उत्तर है विद्यानिवास मिश्र। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से जीवनी लेखक नहीं है। सही उत्तर है हरिशंकर परसाई। जो प्रगतिवादी चिंतकों को जिन चिंतकों में नहीं है वह है। सही उत्तर है भोला शंकर व्यास। जो सभ्या की सभ्यता शीर्षक संस्मरण के लेखक हैं। सही उत्तर है महावीर प्रसाद द्विवेदी। अरे यायावर रहेगा याद के रचनाकार हैं। सही उत्तर है अज्ञेय। आदिकाल के साहित्य में उपेक्षित रहा है। सही उत्तर है राष्ट्रीय चेतना। आदिकाल के काव्यों की प्रधान भाषा थी। सही उत्तर है डिंगल पिंगल। पुस्तक जलहन हत दे चले गज्जन नृपकाज, यह पंक्ति किस कवि से संबंधित है? सही उत्तर है चंद बरदाई। हिंदी साहित्य के किस युग को स्वर्ण युग कहा जाता है? सही उत्तर है भक्ति काल को। लाज न आवत आपको दौड़े आयहु साथ पंक्ति का संबंध है। सही उत्तर है तुलसीदास से। ज्ञानाश्रयी शाखा से संबंधित हैं। सही उत्तर है कबीरदास। कबीरदास की भाषा को कहा है। सही उत्तर है सद्धुकरी। रीतिमुक्त धारा में प्रमुख रहा है। सही उत्तर है श्रृंगार चित्रण।
जगत विनोद किस कवि की रचना है? सही उत्तर है पद्माकर। इंद्र जिमी जम्ब पर, बाणव सुअम्ब पर, रावण सदम्ब पर रघुकुल राज है, ये पंक्ति है। सही उत्तर है भूषण की। आधुनिक काल को गद्य काल कहा है। सही उत्तर है रामचंद्र शुक्ल ने। जयद्रथ वध रचना है। सही उत्तर है मैथिली शरण गुप्त की। दिवस का अवसान समीप था, गगन था कुछ लोहित हो चला, पंक्तियां किसकी है? सही उत्तर है हरिऔध। द्विवेदी युग का वह कौन सा कवि है जिसने सारी रचनाएं ब्रजभाषा में की है? सही उत्तर है जगन्नाथ दास रत्नाकर। छायावाद को मधुचर्या कहने वाले हैं। सही उत्तर है रामचंद्र शुक्ल। निम्नलिखित में से कौन से कवि छायावाद के चार स्तंभों में नहीं है? सही उत्तर है मैथिली शरण गुप्त। हिंदी में प्रगतिवाद का आरंभ हुआ है। सही उत्तर है 1936 से। प्रगतिवाद को वर्ग संघर्ष की प्रेरणा मिली है। सही उत्तर है कार्ल मार्क्स से। अगला प्रश्न, प्रयोगवाद इष्ट नहीं वरन वह साधन है, यह कथन है। सही उत्तर है अज्ञेय का। तार सप्तक के कवियों को राहों के अन्वेषी किसने कहा? सही उत्तर है अज्ञेय। प्रयोगवाद की सबसे बड़ी विशेषता है। सही उत्तर है दर्शन से मुक्ति। दुख सबको मानता है प्रसिद्ध पंक्ति है। सही उत्तर है अज्ञेय की। महाभारत के पात्रों पर आधारित रचना है। सही उत्तर है अंधा युग। मुझे चांद चाहिए विधा है। सही उत्तर है उपन्यास। साये में धूप कृति है। सही उत्तर है गजल संग्रह।
संसद से सड़क तक किसकी रचना है? सही उत्तर है धूमिल की। हिंदी का कौन सा कवि मैथिली में यात्री नाम से लिखता था? सही उत्तर है नागार्जुन। गा कोकिल बरसा पावक कन पंक्ति किस रचनाकार की है? सही उत्तर है सुमित्रा नंदन पंत। एक भारतीय आत्मा किस कवि का उपनाम है? सही उत्तर है माखनलाल चतुर्वेदी। हिंदी जिस लिपि में लिखी जाती है वह है? सही उत्तर है देवनागरी। हिंदी भाषा के विकास क्रम में पहली ईस्वी से 500 ईस्वी तक की भाषा को कहा जाता है। सही उत्तर है प्राकृत। जो शब्द संस्कृत से हिंदी सीधे हिंदी में प्रयुक्त होते हैं वह कहलाते हैं। सही उत्तर है तत्सम। आधुनिक भारतीय भाषाओं का विकास हुआ है। सही उत्तर है संस्कृत से। गद्यांश के प्रश्नों को देखते हैं। इस संस्कृति के फैलाव का परिणाम क्या होगा में किस संस्कृति की बात है? सही उत्तर है उपभोक्ता संस्कृति की। शीतल पेय आदि को बताया है। सही उत्तर है अखाद्य। पर अपनी दुनिया बुनियाद पर कायम रहे का आशय है। सही उत्तर है अपनी संस्कृति को ना छोड़े। उपभोग उप, उपभोक्ता संस्कृति क्या नहीं कर रही? सही उत्तर है नैतिकता को बढ़ावा रही बढ़ा रही है। जीवन में अशांति पैदा होने का कारण है। सही उत्तर है जीवन स्तर का अंतर।